आशिक हूँ मैं, कातिल भी हूँ, सबके दिलों में शामिल भी हूँ।
एक ऐसे एक्टर जिनके नाम और शोहरत का डंका भारत से लेकर पूरी दुनिया में बजता है,
मुझको पहचान लो, मैं हूँ डॉन।
तो वहीं दूसरे ऐसे अभिनेता जिससे को स्टार्स और डायरेक्टर्स ही नहीं बल्कि बड़े-बड़े डॉन भी खौफ खाते रहे।
चिल्ला मत, नहीं तो ये केस यहीं रफा दफा कर दूंगा। ना तारीख ना सुनवाई, सीधा इंसाफ, वो भी ताबड़तोड़।
लेकिन क्या आप जानते हैं कि आज से 30 साल पहले जब इन दोनों बड़े एक्टर्स ने पहली बार साथ काम किया, तभी से दोनों में कोल्ड वॉर स्टार्ट हो गया था।
राहुल,
अरे यार, अरे? मैं तो तुम्हारे साथ मजाक कर रहा था सुनील, तुमने तो मैं दांत ही तोड़ डाले यार।
क्या आप मानेंगे कि इनमें से एक ने उस फिल्म के डायरेक्टर के साथ कभी दोबारा फिल्में ना करने की कसम भी खाई थी?
मुझे माफ कर दो।
नहीं प्रधान साहब, बड़ी बड़ी अदालतों में ऊंची आवाज के साथ जिसकी उंगली उठती हो वह हाथ जोड़कर माफी मांगे, अच्छा नहीं लगता।
और क्या आप सोच सकते हैं कि एक स्ट्रगलिंग एक्टर जब विलेन बना तो लोगों ने उसे एक वेल एस्टैब्लिश्ड हीरो से भी ज्यादा पसंद किया?
कोई नहीं आ सकता, कोई नहीं आ सकता मेरे और किरण के बीच में।
तो क्या रहा ये पूरा माजरा और क्या सच में 30 साल पुरानी रंजिश की आग अब तक सीने में सुलगा रहे हैं ये दोनों अभिनेता? ये समझने के लिए आपका ये जानना जरूरी है कि इस कंट्रोवर्सी की शुरुआत कहाँ से हुई।
ये धुन तू ही बजाता था ना? ये धुन तू ही बजाता था ना?
हाँ।
दरअसल बात 1993 की है। 1992 में आई फिल्म दीवाना से हिंदी फिल्मों में एंट्री करने वाले शाहरुख खान के लिए साल 1993 करियर का एक स्ट्रगलिंग फेज था। तो वहीं 80 के दशक में ही बॉलीवुड में एंट्री करने वाले angry young action hero Sunny Deol 1993 तक बेताब, सोहनी माहीवाल, अर्जुन, घायल और विश्वात्मा जैसी फिल्मों में अपनी दमदार एक्टिंग की बदौलत एक सुपरस्टार बन चुके थे।
ये गीदड़ भपकियां किसी और को देना बलवंत राय। अगर मेरे भाई को कुछ हुआ तो मैं तेरा वो हशर करूंगा कि तुझे अपने पैदा होने पर अफसोस होगा।
1993 में यश राज फिल्म्स के बैनर तले आई फिल्म डर में शाहरुख खान और सनी देओल को साथ काम करने का मौका मिला। ये एक साइकोलॉजिकल रोमांटिक थ्रिलर फिल्म थी जिसमें सनी देओल, जूही चावला और शाहरुख खान मुख्य भूमिका में थे। फिल्म का विलेन एक सनकी और अग्रेसिव लवर होता है जो हीरोइन से एक तरफा प्यार करता है और उसे पाने के लिए किसी भी हद तक जा सकता है। तो वहीं हीरो एक नेवी कमांडर होता है जो हीरोइन से शादी कर एक शांत जिंदगी जीने की कोशिश करता है। मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार फिल्म के डायरेक्टर यश चोपड़ा ने जब सनी को ये फिल्म ऑफर किया तो उन्हें हीरो या विलन इन दोनों किरदारों में से कोई एक रोल चुनने के लिए कहा, जिसके जवाब में सनी देओल ने फिल्म का हीरो बनना चुना था। हालांकि शूटिंग के दौरान फिल्म के एक सीन में फिल्म के विलन शाहरुख खान को हीरो यानी सनी देओल को चाकू मारना था। इस सीन को सनी देओल ने बदलवाना चाहा। उन्होंने कहा कि अगर एक कमांडो को कोई गुंडा आकर सामने से चाकू मार दे तो वो कमांडो किस बात का। पर फिल्म के निर्माता निर्देशक यश चोपड़ा इस सीन को बदलने के लिए राजी नहीं थे। बताते हैं कि फिर सनी को इस बात पर इतना गुस्सा आया कि उनका रौद्र रूप देखकर शाहरुख खान, यश चोपड़ा और यूनिट के सारे लोग शूटिंग छोड़कर भाग खड़े हुए। खैर, सनी का गुस्सा ठंडा होने के बाद फिल्म की शूटिंग को पूरा कर लिया गया। हालांकि फिल्म जब रिलीज हुई तो शाहरुख खान नेगेटिव रोल से छा गए। फिल्म में सनी देओल के जिम्मेदार पति की भूमिका के मुकाबले शाहरुख खान के सन की लवर वाले किरदार को दर्शकों ने कहीं ज्यादा पसंद किया और ये बात सनी देओल को अच्छी नहीं लगी।
बहुत रुलाया तूने मेरी किरण को, बहुत रुलाया, बहुत रुलाया तूने, बहुत रुलाया मेरी किरण को।
उस समय सनी देओल एक मशहूर एक्टर थे, जबकि शाहरुख खान फिल्म इंडस्ट्री में जगह बनाने के लिए संघर्ष कर रहे थे। सनी ने हिंदुस्तान टाइम्स से बातचीत में बताया, मैं नहीं जानता था कि वे विलेन को फिल्म में बढ़ा चढ़ाकर पेश करेंगे। मैं फिल्म में हमेशा दिल खोल कर काम करता हूँ और इंसान पर यकीन करता हूँ। इसके बाद सनी देओल ने यश चोपड़ा से नाराजगी जताई और उनके और शाहरुख खान के साथ कभी फिल्में ना करने की बात कही थी। साथ ही सनी ने इसके बाद शाहरुख खान से करीब 16 सालों तक बात भी नहीं की। खैर, इस घटना के 30 साल बाद यानी 2023 में एक बार फिर ये दोनों एक्टर्स आमने सामने हैं। दरअसल 11 अगस्त 2023 को सनी देओल की most anticipated film Gadar 2 release हो रही है, तो वहीं 7 सितंबर 2023 को शाहरुख खान की अपकमिंग फिल्म जवान रिलीज होने वाली है। जहां एक तरफ Gadar 2 सनी देओल के जीवन की सबसे सफल फिल्म गदर एक प्रेम कथा का सीक्वल है, जिसे सनी देओल बॉलीवुड में एक बार फिर कम बैक कर अपना परचम लहराना चाहते हैं, तो वहीं लगातार फ्लॉप हो रही फिल्मों के बाद फिल्म पठान से कम बैक करने वाले शाहरुख खान अपनी अपकमिंग फिल्म जवान में भी पठान वाला ही जलवा बरकरार रखना चाहते हैं। जवान का टीजर रिलीज होने के बाद से ही शाहरुख खान सुर्खियों में है। टीजर में वैसे तो एक से बढ़कर एक डायलॉग्स हैं, लेकिन शाहरुख खान के फैंस जवान में उनके एक खास डायलॉग की सबसे ज्यादा चर्चा कर रहे हैं, जिसके लिए दावा किया जा रहा है कि किंग खान ने इसके जरिए सनी देओल पर तंज कसने के साथ ही 30 साल पुराने मसले का भी करारा जवाब दिया है। दरअसल ये डायलॉग है,
जब मैं विलन बनता हूं ना, तो मेरे सामने कोई भी हीरो टिक नहीं सकता।
शाहरुख खान के फैंस सोशल मीडिया पर शाहरुख खान की फोटोज़ और वीडियोज़ के साथ ही ये डायलॉग लिखकर पोस्ट किए जा रहे हैं कि शाहरुख का ये धांसू डायलॉग डर फिल्म के को स्टार सनी देओल पर एक कटाक्ष है। वहीं एक यूजर ने comment किया, अगर ये कारण है तो मैं हैरान नहीं हूँ। सनी देओल इस बात से नाराज थे कि न्यू कमर ने पूरी लाइमलाइट लूट ली। सनी के पिता नशे में यश चोपड़ा पर चिल्लाए थे और कहा था कि वे उनके साथ कभी काम नहीं करेंगे। उन्होंने 30 साल बाद भी अपनी कसम नहीं तोड़ी है। तो वहीं सनी देओल के फैंस का कहना है कि शाहरुख की मूवीज को अब सिर्फ कंट्रोवर्सीज ही हिट करवा सकती हैं। दरअसल उन लोगों का इशारा पठान फिल्म का गाना बेशरम रंग की ओर है, जिसे लेकर खूब हंगामा हुआ था।
हमें तो लूट लिया मिलके इश्क वालों।
एक तरफ जहां कुछ लोगों ने बेशरम गाने में हीरोइन के भगवा रंग के कपड़े पहनने पर खूब बवाल काटा, तो वहीं कुछ लोगों ने इसे फिल्म हिट करवाने का सस्ता तरीका यानी कंट्रोवर्शियल बज़ क्रिएट करना बताया था। खैर, सच्चाई क्या रही कहना मुश्किल है। और अब कुछ लोगों का मानना है कि पठान के कंट्रोवर्शियल बज़ की तरह ही फिल्म जवान में भी शाहरुख खान इस कंट्रोवर्शियल डायलॉग के जरिए अपनी अपकमिंग फिल्म के लिए एक हाइप यानी बज़ क्रिएट करना चाहते हैं, क्योंकि उन्हें डर है कि कहीं फिल्म Gadar 2 के सक्सेस की आंधी में उनकी फिल्म जवान हवा में गायब ना हो जाए। आपको क्या लगता है, क्या सच में सनी देओल और शाहरुख खान जैसे बड़े स्टार्स अब तक 30 साल पुरानी रंजिश की आग अपने सीने में जलाए हुए हैं, या फिर ये सिर्फ खाली बैठे लोगों का एंटिसिपेशन ही है? अपना जवाब हमें comment सेक्शन में जरूर बताएं।
Good to go girls.
तो बॉलीवुड की किसी बेबाक स्टोरी के साथ अगले वीडियो में आपसे फिर होगी मुलाकात। तब तक के लिए नमस्कार।